वेल्कम बैक फ्रेंड्स माल साथ प्रोफेसर अशोग और हम लोगों ने लास्ट लेक्ट्र में क्या किया था तो 1.3 एक्सराइज के तीन कॉंप्लेक्स नंबर इन्हें पोलार फॉर्म एन एक्स्पोनेंशल फॉर्म तो पोलार फॉर्म एन एक्स्पोनेंशल फॉर्म क्या है हम लोगों ने सीखा है क्या था तो जो फॉर्मुला लिख लेते हम लोग पोलार फॉर्म का क्या फॉर्मुला है वहुत सिंपल है हम लोग याद है सब लोगों को हम लोग ने किया था last to last lecture में ओके अच्छा यह आर मतलब क्या है तो आर मतलब होता है mod of z और जो हम लोग को मिलता है root of a square plus b square करने से अच्छा आर तो मिल गया what about this theta टीटा कहां से मिलेगा तो theta मतलब argument और amplitude of amplitude of z हम लोग कैसे निकालते हैं तो tan inverse of by बराबर है इसके लिए हम लोगे four cases देखेते theta के लिए याद है क्या कौन से first quadrant second quadrant में क्या होगा third quadrant में क्या होगा and fourth quadrant में क्या होगा वो बराबर है यह सारी चीज़े यहां पर normal लिखते हैं हम लोग यहां पर क्या लिखते है तो यहां पर लिखेंगे pi minus theta जो भी value आता है वो pi minus something आएगा बराबर है यहां पर क्या आएगा pi plus कुछ आएगा और यहां पर हम लोग क्या बोलेंगे 2 pi minus something यह हम लोग solve करेंगे देखेंगे कैसे आ रहा है let's start with first example simple example तो बोला है उन्होंने minus 1 plus root of 3i है न हम इसको इसे नहीं छोड़ सकते तो इसका नाम करम करते है तो let z is equal to minus 1 plus root 3i बराबर है यह भाई साब के साथ इसको compare करेंगे तो a का value क्या आएगा तो a is equal to minus 1 है पूरा का पूरा आगया b is equal to क्या आएगा i आएगा के साथ में i नहीं क्योंकि i के साथ में जो b होता है तो b हो गया root 3 बराबर है तो first step हम लोग को क्या करना है तो first step that is यहां पर हम लोग को एक condition लिखना पड़ता है कि a is less than 0 less than 0 and b is greater than 0 लिखेंगे नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा तो हम लोग क्या करेंगे अभी तो हमें r चाहिए r मतलब ही होता है mod of z which is equal to मेरे पास सीथा सीथा formula कौन सा formula a square plus b square very nice what is the value of a a का value है minus 1 का square plus b का value है root 3 okay square कर दो चलो क्या मिलेगा root of यह 1 minus 1 का square क्या हो जाएगा 1 plus root 3 का square क्या होता है 3 होता है पता है न root 3 into root 3 तो होता है 3 root 9 या 9 इसे मतलब लिखना गलत है तो यह हो जाएगा root of 4 अच्छा लेकिन मुझे root of 4 है तो वहां से बाहर आ जाएगा तो मुझे क्या मिलेगा r मिला मुझे 2 साधा simple हिदम पटक से मिल गया अच्छा अभी कौन चाहिए तो भी यह theta चाहिए न ओके तो हम लोग क्या बोलेंगे यह coordinates क्या माइनस 1, root 3 तो हम लोग गोलेंगे minus 1, root 3 कौन से coordinate पर लाई करेगा सोचो यह है यह real axis होता है यह imaginary axis होता है देखो minus 1, minus 1 मतलब यहां पर आएगा, comma root 3, root 3 मतलब क्या होता है, 1.71 होता है, मतलब यहीं कहीं पर तो आएगा, है न, थोड़ा से यहां पर ले ले समझ में, यह root 3 है, बराबर है, तो यह point यहां पर आगए, कौन से coordinate में आगया, second, यह होता है first, यह होता है fourth, यह होता है third, तो हम लोगो बोलेंगे, this lies in second quadrant, लिकना ज़रूरी है, अगर यह second quadrant में lie करता है, तो amplitude of z, यहां फिर हम लोग बोल सकते है, theta, क्या आएगा, मैंने बोला था, second quadrant में तो होता है, तो pi, plus, minus कैसे आया, यह बीच में minus कैसे आया, मैं बताता हूँ, यहां बोलेंगे, हम लोग tan inverse of, b by a, मैंने वो चारो cases discuss की है, यह चारो cases, फिर बिस्तिल अगेन, I am telling you कि कैसे आ रहा है, वो minus, ओके, तो क्या हो जाएगा, यह pi, plus, ऐसे रेको, tan inverse of, अच्छा, यह b by a, b का value क्या है, root 3, a का value है, minus 1, ओके, तो हम लोग क्या बोलेंगे, pi plus, tan inverse of, यह minus है नहीं यहां पे ले ल चला गए, अभी देखो, मैंने बोला था, कि tan inverse of, minus theta, यह होता है, minus of tan inverse of theta, ओके, यह अगर आपको पता है, तो हम लोग क्या बोलेंगे, pi minus हो जाएगा, यह minus आ जाएगा, tan inverse of, root 3, अच्चा, tan root 3 कभ होता है, tan root 3 कभ होता है, तो मुझे पता है, pi by 3 पे, मतलब pi 60 पे, अब pi 60 बोलेंगे, tan 60 पे, तो मैं बोलेंगे, pi minus pi by 3, कहां से आया, तो यह, in root 3 कभ होता है tan, तो मुझे पता है, 60 पे 60, मतलब pi by 3 हो जाएगा, अच्छा, cross multiply करो, 3 pi minus pi, divided by 3, which is 2 pi by 3 तो यह आ गया मेरा theta होता है या I am pluted होता है दोनों चीज़े मिल गए मुझे consequence तो एक देखो एक चाहिए था मुझे R यह formula के लिए और दूसरा चाहिए था मुझे क्या चाहिए था theta theta भी मिल गया तो अभी हम लोग क्या बोलेंगे हम लोग बोलेंगे यहीं पर लिख दू देखो हम लोग बोलेंगे polar form of Z which is equal to R cos theta plus I sin theta which is equal to R कितना है मुझे 2 cos of 2 pi by 3 theta के जगे पर into I sin of 2 pi by 3 अच्छा यह तो हो गया polar form exponential form के बारे में क्या बोलेंगे exponential form भी हम लोग ने सीखा था और Z क्या formula था एक्तम simple easy R R तो दोनों में आता है E raise to I theta R क्या है 2 E raise to I into theta क्या है 2 pi by 3 चलो इसको rearrange करके लिखते है हम लोग से 2 E raise to 2 pi by 3 I यह हो गया आपका exponential form कितना easy and simple है कुछ इसमें difficult लगा कुछ difficult नहीं लगना चाहिए बहुत ही easy and simple है अब बस try करना है steps follow करने R find out करो देखो कभी-कभी क्या होगा यह simplified Z plus IB वाले form में नहीं होगा कुछ denominator, numerator होगा कुछ अलग कुछ situation किसका square करके दिया होगा तो हम लोग को पहले simplify करना है Z plus Z is equal to A plus IB यह form में लेके आना है ऐसे simplify वाले compare करो A and B का value लेके और solve को समझ में आया let's see the question हम लोग interesting question देखेंगे third वाला कौन सा? third वाला question क्या थी यह? minus 1 तो मैं क्या बहूंगा पहले? नाम करन करो Z is equal to minus 1 अच्छा लेकिं यह क्या है? इसको मैं इसे लिखता हूँ plus 0I क्यों? imagine my part 0 अने से लिख 0I से लिखा क्यों मेरे को पता चलना चाहिए? तो मैं क्या बोलूँगा? A is equal to मेरा minus 1 है and B is equal to मेरा 0 है पता है? अच्छा ठीक है अभी क्या बोलेंगे हम लोग? हम लोग तो पहले R find out करते हैं जिसको हम लोग modulus of Z बोलते हैं वो कैसे मिलता है? A square plus B square करके तो यह क्या करेंगे? यह minus 1 का square करेंगे plus 0 का square करेंगे तो कितना मिलेगा? 1 plus 0 root of 1 which is equal to 1 R कितना मिला? तो 1 मिला अरे वाँ, बहुत ही simple है अच्छा, अभी क्या चाहिए मुझे? यह 1 का minus 1,0 है minus 1,0 कहाँ लाए करेंगा? देखो यहाँ पे minus 1,0 मतलब यह यहीं पे रहेगा कौन से axis पे? तो यह real axis पे लेकिन कौन से side पे? तो negative side पे है यह positive side होता है न? negative lies on negative ने पूरा लिको negative real axis यह लेकिना ज़रूरी है अगर यह negative real axis पे तो यहाँ पे क्या होता है? यह तो 0, यह होता है pi by 2, यह होता है pi, यह 3 pi by 2 और यह अगे 2 pi आ जाता है यह कितना है? pi, तो हम लोग क्या बोलेंगे? amplitude of z और हम लोग theta is equal to कितना मिलेगा? pi, easy है, impulse है, बात खतम हो गया r मिल गया, theta हो गया substitute करो यहाँ पे polar form of z is equal to r cos theta plus i sin theta, यह है 1 cos of pi plus i sin of pi मतलब 1 से multiply करेंगे तो चला जाएगा मेरे पास क्या बचाएगा? cos pi plus i sin pi आ गया ने, यह कौन से form में आ गया? polar form होगी, exponential form में क्या होगा? 1 into e raise to i into pi तो मैं बोलू, e raise to pi i यह हो गया मेरा exponential form क्या difficult है इसमें? कुछ difficult लग रहेगा हम लोगों को नहीं, बहुत ही easy and simple form में है यह हो गया मेरा answer, यहाँ पे यह होए answer ठीक है? यह question number 3 था इसके बाद interesting question में 6 वाला solve करने वाला, बाकी के 3 आपके लिए home हो गया, कौन सा? question number 2, 4 and 5 वाला, अच्छा यह 4, 5th and 6 वाला similar type of question है, 6 वाला थोड़ा सा आपको hard लगेगा, इसलिए मैं solve कर रहा, ओके? let's see the question number 6 तो let's see question number 4 6 के सा है, और यह 4th 5th मैंने side में लिखके रखा है, मैं बता हूँगा कौन से step पर किस से match कर रहा है तो देखो, यह मैंने क्या बोला था कुछ question ऐसे हैंगे आपको, कि आपको solve मतलब simplify करना पड़ेगा z plus, z is equal to a plus ib के form में नहीं होगा तो इसको पहले simplify करेंगे तो first step of simplification क्या होगा यहाँ पर तो यह denominator में square हैं, उसको कर लो पहले तो यह 1 plus 7 i हो जाएगा, बराबर ओके, ओके, यह 2 a minus b का whole square formula यूज करेंगे हम लोग yes, क्या हो जाएगा, a square तो 4 हो गया, यह हम लोग लिखते हैं पूरा यह 2 square minus 2ab, मतलब 2 2 into 2 into i plus b square मतलब यह हो गया, i square अच्छो चलो, simplify मतलब इसको solve करते हैं, लोग 1 plus 7 i divided by 2 square 4, minus 2, 2 is a 4 into i, 4 i i square मुझे पता है, minus 1 होता है, कहां से है भाई सब यह, तो हम लोग को पता है कि, i square is equal to minus 1 होता है, very good therefore, z is equal to 1 plus 7 i, अच्छा यह क्या हो जाएगा, देखो, 4 minus 1, तो यह मिला मुझे 3 minus 4 i, अच्छा यह एक और एक, हम लोग के लिए simplification हो गया, देखो, यहां पेता, यहां से यहां पोचे, क्या यह similar मेरे fifth वाले question जैसा, numerator मे complex number है, denominator में complex number है, लेकिन क्या हम denominator में complex number रखते है नहीं रखते, कभी भी नहीं रखेंगे तो उसको क्या करना पड़ेगा, हम लोग को simplify करना पड़ेगा, हम लोग क्या करेंगे इसके conjugate के pair से multiply and divide करेंगे किसके है, तो यह denominator के तो यह आगया numerator, यह है मेरा 3 minus 4 i, इसका conjugate क्या होगा, तो सिफ negative अपना जो imaginary part है, उसको sign change करेंगे, तो यह minus था plus होगा, 4 i divided by, यह सारा जंजट क्यों कर रहे हैं हम लोग, क्योंकि हम लोग denominator में कभी भी complex number नहीं रखते root नहीं रखते, पता नहीं यह सारी चीज़े, ओके तो क्या हो जाएगा, multiply करो यह 1 into 3, 3 plus 1 into 4 i, 4 i plus 7 into 3 21 i, 7 into 4, 28 i square, divided by a minus b, a plus b क्या होता है, तो a square minus b square सबको पता है formula, z is equal to simplify करो, तो यह हो जाएगा 3 तो ही, यह plus 4 plus 21 हो जाएगा 25 i यह हो जाएगा minus 28 28 कहां से आएगी मुझे पता है, तो यह हो जाएगा 9 minus, यह हो जाएगा 16 i square, और यहाँ पे यह minus कहां से आएगा, तो हम बोलेंगे i square is equal to minus 1 ओके चल, यह थोड़ा सार लेंदी हो रहा है हमारा बाकी कुछ नहीं, टेंशन मत लो तो therefore, z is equal to क्या मिला तो यह देखो, 3 minus 28 कितना होगा, तो मैं बोलूंगा 25, minus 25 plus 25 i yes, divided by, यह 9 यह plus 16 लिखू क्यों लिखा plus 16? तो हम लोग को पता है, i square is equal to minus 1 होता है right, yes तो क्या मिला, z is equal to minus 25, अगर मैंने 25 common निकाला तो यहाँ पर बचेगा, minus 1 plus i divided by 9 plus 16 25 चलो, cancel करो 25 को denominator भी भी है, numerator भी है चलो जाए भाई सब, तो minus 1 plus i, यह होगा मेरा simplified form of z is equal to a plus i b में, समझ में आया तो एक question में क्या करेंगे और यह denominator में हमारे पास complex number नहीं रखते न, तो इसका conjugate pair 1 minus i से multiply and divide करेंगे यहाँ पर किसे करेंगे, तो यहाँ पर 1 plus 3 i से करेंगे, क्यों यह इसका complex conjugate pair है 1 plus 3 है, तो आप कौन से आ जाए, समझ में आया, ओके यही पर रुख जाएंगे क्या नहीं, हम लोग को तो क्या निकलना है, polar and exponential form लिखना है न तो इसके accordingly a क्या बन गया मेरा तो a बन गया मेरा minus 1 and b बन गया मेरा 1 right है, हाँ right है तो r find out करो which is modulus of z, which is root of a square plus b square तो यहाँ पर मैं direct लिखूंगा minus 1 का square होता है 1, b का square होगा 1, तो मुझे मिलेगा root 2 सीधा सीधा, यह r मिल गया लेकिन हमें theta भी चाहिए न तो theta के लिए क्या करेंगे तो हम लोग बोलेंगे पहले coordinate क्या है minus 1,1, कि कहां पर lie करेगा सोचो जड़ा तो minus 1,1 lies in second quadrant बराबर है न बराबर है second quadrant में अगर lie करता है तो theta क्या मिलेगा मुझे theta हम लोग बोल सकते हैं कि यह हो जाएगा pi plus tan inverse of b by a बराबर तो मुझे मिलेगा pi plus tan inverse of minus 1 upon 1 ठीक है यह अभी आपको समझ में है fourth and fifth question मैं इसको erase कर रहा तो अभी हम लोग देखेंगे कि कैसे होगा तो theta मिछे मिलेगा pi देखो यह minus sign अंदर बाहर ले लिया मैंने तो minus of tan inverse of 1 therefore अच्छा tan 1 कब होता है tan चब tan का value 1 कब होता है किसी को याद है क्या मुझे तो याद है वो होता है pi by 4 पे गराबर मतलब मुझे बता है न tan of 45 is equal to 1 यह 45 मतलब pi by 4 होता है गराबर therefore cross multiply करो theta is equal to 4 pi minus pi divided by 4 तो theta is equal to 3 pi by 4 देखो मुझे r भी मिल गया मुझे theta भी मिल गया अभी क्या करेंगे लिखना है सिता सिता polar form of z क्या formula है r cos theta plus i sin theta चलो value substitute करो r मुझे मिला था root 2 cos of 3 pi by 4 plus i sin of 3 pi by 4 यह तो हो गया polar लेकिन exponential भी पूछा है तो हम लोग बोलेंगे exponential form of z is equal to क्या formula था r e raise to i t tan r था root 2 e i into 3 pi by 4 चलो इसको rearrange करके लिखो तो हम लोग बोलेंगे root of 2 e raise to 3 pi by 4 i यह हो गया मेरा final answer कितना easy है simple है fourth wall and fifth wall भी similar है इसे ही solve करने आपको आना चाहिए मेरे सबसे तो आ जाएगा अब ठीक से करो ओके तो यहाँ पे question number 4 खतम let's see the question number 5 बराबर इसके उल्टा है इसका उल्टा मतलब क्या हम लोग ने यह form में से यह polar and exponential form में लिखा fifth wall में हम लोग को polar and exponential form दिया और बोला है मुझे normal form में लिखके दिखा आओ चलो देखो question number 5 के बुला है express the following numbers in the form of x plus i y मतलब actually इसे में लिखना है z is equal to a plus i b के form में अच्छा यहाँ पे आपको नदो तीन चीज़े सीखनी ज़रूरी है अच्छा एक्च्छली यह तो यह सारी चीज़े मैं trigonometry में सिखाने वाला हूँ आपको फिर भी लेकिन यह complex number solve करने के लिए वो चीज़े समझना ज़रूरी है चैसे हम लोग ने अभी तक जितने भी angles लिए जितने भी trigonometric functions के values मतलब यह sin, cos, tan cot यह सारी चीज़े हम लोग को पता है बराबर है यह 0 को हम लोग बोलते है इसको क्या बोलेंगे pi by 6 कितना? pi by 6 यह होगा pi by 4 यह होगा pi by 3 और यह होगा pi by 2 90 को हम लोग बोलते है pi by 2 ठीक है? यह थोड़े अभी के लिए ध्यान में रखो trigonometer में पूरा basic करवा हुआ यह होगा 0 यहां से यह कितना होता है? 90 90 मतलब मेरा pi by 2 अच्छा, यह 90 है यह भी 90 है दोनों को मिलाएगा तो 180 मतलब pi बन गया मेरा यह होता है 3 pi by 2 और जब घूम के हम लोग वापस यहां आते तो यह बन जाता है 2 pi अभी जब यह angle यहां पर होता है तो इसको हम लोग क्या बोलते है? क्या बोलेंगे? theta लेकिन वही angle जब मैं यहां पर बनता है यह angle है यहां पर बना रहा है तो मैं क्या बोलूँगा? मैं यह theta मेजर करता हूँ लेकिन मैं हमेशा positive x-axis से measure करके इसे माइब तो यह angle actually यह angle बताना है मुझे तो मैं कैसे बताऊंगा देखो यह छोटा angle कितना बना रहा है यहाँ से यहाँ से बना रहा है ठीटा यह total angle कितना है पाई तो मैं इसको कैसे लिखूंगा मालूम है यह जो alpha angle है तो alpha को मैं इसे बोल सकता हूं यह पाई में से ठीटा माइनस करूँगा तो मुझे alpha मिलेगा तो यह पाई माइनस alpha हो गया वही angle अगर यहाँ पर है इसके साथ वो बोचूंगा यहाँ पर पाई प्लस टीटा समझ में आया तो उसी तरह अगर कोई angle यहाँ पर बना रहा है ठीटा हम लोग उसको क्या बोल सकते है जब मतलब क्या होता है यतना समझ में आया है अभी देखो किसी का function का भी मैंने बोला अगर यह sine of 2 पाई प्लस टीटा है तो यह actually बन जाता है sine of टीटा क्योंकि यह जो 2 पाई होता है न कभी भी यह 2 पाई मतलब हमारा होता है यह पूरा एक circle complete कर दिया और प्लस टीटा है तो यहीं पे आने वाला है सिर्फ टीटा भी बोला तो यहीं पे आएगा 2 पाई प्लस टीटा बोलेगा तो भी यहीं पे आएगा समझ में आया similarly sine of 2 पाई माईनस टीटा बोलूंगा न तो यह बन जाएगा sine of माईनस टीटा क्या बन जाएगा sine of माईनस टीटा similarly अगर यह cos of 2 पाई प्लस टीटा है न तो यह बन जाएगा और cos of 2 pi minus theta है तो यह बन जाएगा minus cos theta यह हम लोग बोलते है cos of minus theta यह दो formula समझ में आएं दो दो चार और हम लोग क्या बोलते है यह sine absorbed करता है कौन? sine of minus theta है ना तो हम लोग बोलते है minus sine theta ओके cos of minus theta रहेगा तो हम लोग क्या बोलेगे cos theta है उसको sine का फरक नहीं पड़ता वो sine absorbed कर लेता है तो यह formula आपको याद रखने है अभी के लिए यह वापस revise करूँगा और actually कैसे आए यह formula derive कैसे कि यह वह मैं आपको सिखाऊँगा कहां पे तो आपको सिखाया जाएगा trigonometry में तो इसके लिए हम लोग क्या करते है देखो यह direct तो हमें answer मिलेगा नहीं तो हम लोग क्या करते है यह root 2 लिखा यह cos of 7 pi by 4 है न तो मैंने क्या बोला यह 2 pi के form में लाना ट्राय करना है 2 pi के form में तो कैसे आएगा तो मैं इसे बोलता हूँ देखो यहां पे थोड़ा सा arrangement करना बड़ता है मुझे कि यह जो cos है न उसको मैंने लिखा 8 pi by 4 minus pi क्या चलेगा यह 8 pi minus pi हो जाएगा 7 pi by 4 हाँ चलेगा कोई problem नहीं है कोई दिक्कत नहीं है हम लोगों को यह भी वैसे ही लिखेंगे हम लोग 8 pi by 4 यह आप अगर textbook में देखोगे या हमारे target में देखोगे तो उन्होंने डायरेक्ट यहां पे 2 pi लिया है कहां से आया वो नहीं बदा है यह मैंने बोला था pi के फॉर्मिल लाना है मुझे बस y sin of 2 pi minus pi by 4 ओके अभी क्या करेंगे यह root of 2 अच्छा यह cos of 2 pi minus pi by 4 कितना क्या था तो cos of minus theta होता है तो हम लोग बोलेंगे cos of minus pi by 4 है ना यह कहां से आया तो यह फॉर्मुले से साइन का क्या लिखेंगे तो साइन का लिखेंगे minus of pi by 4 यस बहुत ही simple and easy है अच्छा अभी यह दो फॉमिले योज़ करने हैं हम लोग को कैसे root of cos of pi by minus pi by 4 क्या होता है cos of minus pi by 4 क्या होता है तो मुझे पता है cos pi by 4 right plus यह I as it is रखो मुझे बोलो sin of minus theta क्या होता है sin of minus theta minus sin theta होता है तो यहाँ पर theta के जगे pi by 4 हम लोग क्या बहुत है minus sin of pi by 4 क्या कैसे कर रहें समझ रहें क्या root 2 इसको हम लोग सिर्फ simplify करके लिख दें फिर value substitute करेंगे plus minus minus हो गया और सुरी आए रहें आए sin of pi by 4 यस समझ में आए अच्छा cos pi by 4 cos pi by 4 मतलब हमारा cos 45 cos 45 कितना होता है cos 45 होता है 1 upon root 2 root 2 यह हो जाएगा 1 upon root 2 ओके minus sin pi by 4 भी 1 upon root 2 होता है यस तो हम लोग यह root 2 से अंदर multiply करेंगे तो क्या होगा यह होगा मेरा z हम लोग को क्या हो ला था x plus i y के formula न तो x plus i y के form में आ गया z plus i b के form में समझ में आए बहुत simple and easy है बस आप लोगों को यह formula आपके यहाँ पे लिखेरों को मैं वापस वापस नहीं बताने वाला हम लोग ट्रिगों में यह सारे formula रिवाइस करेंगे लेकिन अभी के लिए आपके notebook में यह formula एक side पे या last page पे लिखो या front page पे लिखो होने चाहिए साथ में ओके let's see the question number 2 क्या बोला है इसको मैं अभी कर रहा हूँ erase ओके तो question number 3 में देखो हम लोग लिखेंगे 7 एक formula यूज किया था हम लोगों ने वही फॉर्मिला यूज किया था होता है तो cos theta होता है तो cos of 5 by 6 हो गया okay minus कहां से आया sin of minus theta होता है minus sin theta तो यह जाएगा sin of यह positive हो जाएगा 5 by 6 ओके चलो इसके लिए और एक नया formula हम लोगो चाहिए मैं बताता हूँ क्या आएगा तो यहाँ पर मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ देखो क्या ऐसे लिखू 6 है ना तो मैं बोलता हूँ 6 by by 6 minus pi by 6 चलेगा देखो ना 6 by में से pi चला गया तो 5 by 6 minus i sign of यहाँ पर भी वैसे लिखेंगे हम लोग 6 by by 6 6 minus pi by 6 बहुत सिंपल इजी है देखते जाओ बस तो यह हो गया 7 से कॉस आफ यह हो जाएगा पाइ माइनस 5 by 6 माइनस i sign of पाइ माइनस क्या शीक्तिक्ष कैंसल तो पाइबचा ना है थोड़ा समझ में हर एक श्टेप नहीं बता सकते हैं हम लोग तो अभी देखो अभी फॉर्मुला कौन सा यूज करना है यहां पर नया फॉर्मुला क्या है हम लोगने तू पाइ के बारे में देखा था किसके बारे में जैसे यह था न देखा है यह कौन स ऑफ हम लोगने कि अगरे मायनस के लिए हम यह मैनस मैनस में क्या हो यह कोist टीटा ही हो यह मायनस साइन तो अभी क्या होगा तो अभी देखो हमों के बसरे के को आफ पाइ मेंनस सजी सुझ इसका उल्टा यह देखो यह साइन 2 पाइ माइनस टीटा तो माइनस साइन टीटा तो नियुक्त यह रह रहे लेकिन और यहाँ पर साइन के लिए क्या हो जाएगा अधीटा होगा तो मुझे मिलेगा साइन और यह पॉंमिला गें यह जो दो फॉंमिला भी बताए इथा लग तोगें तो और इस फॉंमिला हम लोगों क्या मिलेगा नहीं जा से फ्राइब मेंरेगी जूँआ इस रहेगा इसके accordingly चलो इसको रख करो पीछे जाके एक बार formula लिखके लेलो साथ में रखो बाकी हम लोग ट्रिगों में तो डिसकस कर नहीं वाले अच्छा 5 by 6 का value क्या होता है अगर आप लोगोंने पूरा टेबल याद रखा है 0 to 90 तक का तो ये भी आपको आना चीए बराबर है मुझे पता है मुझे तो पता है इसका value कितना होता है तो cos of 5 by 6 का value होता है root 3 by 2 cos of 30 मतलब माइनस ये हो जाएगा i sin का क्या होता है 1 upon 2 क्या होता है 1 upon 2 क्या करेंगे तो ये 7 को ऐसे ही रखो दोनों में से अगर 1 by 2 common आता है निकालो है ना निकालो हम लोगो क्या करते है ये multiply करते है जो लो 7 कौन दे तो क्या मिल जाएगा minus 7 root 3 by 2 minus 7 upon 2i ये हो गया मेरा final answer कितना simple है नहीं easy है देखा आगया ने a plus i b या x plus i y के form में बहुत simple है ना चलो इसके बाद हम लोगो क्या दिया exponential form में दिया है और x plus i y में convert करना है let's see तो question number 5 में देखो fifth वाला क्या दिया exponential form में दिया और बोला क्या हम लोगो x plus i y निकालो उसी formula इसमें ने last 2 question के वैसे solve करना दिया बस x step बढ़ जाएगा क्या तो इसको हम लोग नाम करन करते तो बोलेंगे let z is equal to e raise to minus 4 pi by 3i अच्छा इसका अगर exponential form का formula क्या था हमार e raise to i theta बराबर है मतलब e के साथ जो भी है वो r होता है इसके साथ compare करें कुछ भी नहीं है मतलब 1 है तो r is equal to 1 हो गया यह जो i के साथ जो भी है वो theta होता है तो i के साथ जो भी है वो क्या होता है theta बराबर है मतलब मेरे पास r theta है तो क्या मैं polar form लिख सकता हूँ तो मैं बोलूँगा polar form of z is equal to formula है मेरे पास r cos theta plus i sin theta बराबर तो r मेरा 1 है cos of minus 4 pi by 3 right इसको square bracket कर देता plus i sin of minus 4 pi by 3 right yes समझ में आ रहा है सब लोगों को अभी क्या करेंगे अभी वापस हम लोगों वही formula यूज करना है देखो यह cos of minus theta होता है cos theta तो मैं बोलूँगा यह 4 pi by 3 plus i minus of theta sin minus theta होता है minus तो यह हो जाएगा minus sin of 4 pi by 3 इसको वापस मैं try करूँगा कि एक तो यह pi के form में आ जाए या 2 pi के form में आ जाए तो इसको कैसे करेंगे देखो तो हम लोग इसको इसे अलग कर सकते देखो cos of क्या मैं भूलू 3 pi by 3 plus pi by 3 चलेगा है ना देखो ने यह 3 pi plus pi 4 pi हो जाएगा 4 pi by 3 आ जाएगा sin of 3 pi by 3 plus pi by 3 ओके चलो क्या करते अभी यह अगर 3 3 cancel हो गया तो मुझे मिलेगा pi plus pi by 3 minus i sin of sin of pi plus pi by 3 यह अगर इसको कैसे convert करना है देखो अभी यह क्या होता है हमारे पास मालू में ना all science teacher classy इसे मैं याद रखता हूं इसका मतलब क्या है यहाँ पे all मतलब यह sign cost and sub positive होते हैं यह s मतलब यहाँ पे सिर्फ sign positive होता है यह t यहाँ पे तान and cot positive होता है और यहाँ पे c मतलब cos and take positive होता है बराबर है अच्छा यह देखो pi plus pi by 3 यह pi मतलब यह plus यहाँ पे pi by 3 तो यहाँ पे क्या हो जाएगा tan and cot positive बागी negative होता है, मतलब मुझे क्या मिलेगा, सोचो, तो मुझे मिलेगा minus of cos pi by 3, समझे, cos of pi by 3 है, यहाँ पे आके सिर 10 cos positive होता है, तो cos of pi by 3 क्या हो जाएगा, minus cos of pi by 3, minus i, pi plus यह भी minus हो जाएगा, sin pi by 3 बराबर है तो यहाँ पे मिलेगा मुझे minus cos of pi by 3 plus i sin of pi by 3 बराबर है यह चीज़े याद में रखवा मैं यह trigon में सिखाऊंगा क्या करेंगे यह बीच में topic आगया है तो trigon इसके साथ मैंने क्या करता हूं next video जो बनाऊंगा ना तो trigon का basic करते हैं यह खतम होने के बाद तो cos of pi by 3 कितना होता है हम लोग ने अभी देखा था तो होता है minus 1 upon 2 बराबर है यह plus i sin of pi by 2 कितना होता है तो होता है root 3 by 2 pi by 3 तो हो गया ना आ गया ना root 3 by 2 x plus i y के form में आ गया यही मेरा answer है यही मेरा solve हो गया क्या किया exponential form था r and theta find out किया polar form में convert किया और last two question किया दो इसे ही solve कर दिया बराबर है तो आपको इसमें home work क्या रहेगा तो इसमें का first बाद में fourth वाला and sixth वाला fourth वाला एकदम easy है sixth वाला इसे ही solve करने का तो यहाँ पर हमारा five question खतम हो गया इसके बाद हम लोग देखते है sixth वाला question क्या है देखो ए question number six में solve नहीं करने वाला सिब discuss करने वाला क्यूं कि यहने question number कहां पर पता है आप लोगो को कि हमारा इसी exercise में question number four का अगर fifth वाला देखोगे तो यही question है उसमें हम लोग को क्या यह modulus and amplitude find out करना है तो मैंने क्या बोला था यह जो z इसको let नाम करन किया उसके बाद हम लोग ने क्या किया कि इसको हम लोग denominator में कभी भी complex number नीचे है तो मैंने क्या बोला था तो मॉडुलिस के लिए modulus of z और amplitude of z find out करो बराबर है ना यह सारी चीज़ें आप कर सकते हो तो similar to question number four के fifth वाला है तो यह मैं आपके लिए homework as a homework दे रहा हूं तो हम लोग अभी देखेंगे seventh वाला question बहुत ही interesting question question number seven देखो बहुत ही अलग दिया ऐसा लगेगा आपको कि यह कोई तो बहुत अलग ही question है कैसे solve करेंगे नो कुछ नहीं कुछ difficult नहीं है देखो कैसे करना है कि simplify करना है first step तो इसको simplify करना है तो मैं बहुलूंगा यह i-1 as it is इसमें कुछ simplification होने नहीं है अच्छा, cos of pi by 3 क्या होता है cos of pi by 3 होता है 1 upon 2 y value substitute करेंगा 1 upon 2 plus i sin of pi by 3 क्या होता है root 3 by 2 substitute करेंगा बराबर है अच्छा यह दोनों में 1 upon 2 common है तो 1 upon यह numerator में इसे रखो i minus 1 यह 1 upon 2 को अगर मैंने common निकला तो अंदर क्या बचेगा 1 plus root 3 i yes ये जो half है न ये उपर चला जाएगा तो क्या बन जाएगा 2 बन जाएगा बराबर तो ये बन जाएगा 2 तो हम लोग बोलेंगे 2 into 1 minus i minus 1 ये हो जाएगा 1 plus root 3 है लेकि हम लोग को पत है हम लोग denominator में कभी भी complex number नहीं रखते तो इसके conjugate pair से multiply करो तो 1 minus root 3 है बराबर ना? Yes divided by 1 minus root 3 है चलो multiply कर देते ये 2 को इसे ही रोको बाहर अंदर क्या हो जाएगा? 1 into i i into minus root 3 into i हो जाएगा तो ये हो जाएगा minus root 3 i square ओके ये minus 1 minus 1 into minus root 3 तो हो जाएगा plus root 3 i yes divided by a plus b a minus b तो हो जाएगा a square minus root 3 i का square therefore 2 को ऐसे ही रखना है हम लोगों को ये i as it is रहेगा i plus root 3 i इसको साथ में ले लेते हैं हम लोग तो अगर मैंने common निकाल लिया तो क्या बनेगा ये 1 plus root 3 i common निकाला ये क्या हो जाएगा minus root 3 i square क्या होता है i square तो होता है minus 1 तो ये plus minus 1 क्या क्या समझ में आया देखो ये i ये root 3 हायल दोनों में से i अगर common निकाला तो 1 plus root 3 मिला ओके ये i square था तो minus का plus हो गया plus ये minus वैसे ही है ये क्या हो जाएगा 1 minus 3 i square यहाँ पर reason क्या देंगे हम लोग तो हम लोग को पता है i square is equal to minus 1 ओके therefore z is equal to 2 ऐसे ही यहाँ पर क्या हो जाएगा तो ये देखो ये मुझे मिला root 3 minus 1 plus 1 plus root 3 i ओके divided by ये 1 i square था इसलिए plus 3 हो गया reason again देंगे हम लोग पता है i square is equal to minus 1 होता है therefore z is equal to ये हो जाएगा 2 upon 4 है ना 1 plus 3 4 हो गया और यहाँ पर मुझे मिला root 3 minus 1 plus 1 plus root 3 i ओके 2 1 जा 2 2 जा चलो तो दोनों को दे देते तो ये मिला root 3 i minus 1 divided by 2 plus 1 plus root 3 upon 2 i बराबर है हम लोग को क्या चाहिए polar form है ये a plus i b के form में आ गया therefore a क्या है मेरा तो a ये root 3 minus 1 by 2 b क्या है तो b है मेरा 1 plus root 3 upon 2 चले ये अभी क्या करते हम लोग पहले modulus of z निकालना पड़ता है ना r निकालना पड़ता हम लोगो तो ये उदे root of a square plus b square plus b square तो root of ये क्या हो जाएगा देखो root 3 minus 1 by 2 का square plus 1 plus root 3 by 2 का square तो यहाँ पे square लिग दो इसका square करेंगे तो क्या मिलेगा root 3 का square हो जाएगा 3 minus 2 root 3 कहां से आएगा 2 into a b plus 1 बराबर है plus देखो इसका भी 4 आएगा इसका भी 4 आएगा तो denominator साथ में 4 बना लिया मैंने चलो तो ये क्या हो जाएगा ये भी आएगा 1 plus 2 root 3 plus 3 आगया root top तोड़ा सा ध्यान दे दो यहाँ पर calculation में mistake हो सकता है तो ये 4 को अगर मैंने बाहर रहने दो यहीं पर रहने दो बाद में बाहर निकलते हैं ये 4 देखो ये minus root 2 3 plus root 2 root 3 cancel हो गया 3 plus 1 4 4 plus 1 5 plus 1 3 5 plus 3 8 हो गया पराबर समझ में आ रहा है कि क्या हो रहा है याँ तो ये कितना हो जाएगा r नाम दे दे दा हूं में से r is equal to हुम लोग बोलेंगे root of 2 समझ में आया कितना r का value तो root 2 मिला अच्छा हो ठीक है अभी क्या बोलेंगे a क्या ये है दोनों positive है दोनों क्या है positive है तो कौन से quadrant में लाइ करेंगे तो हम बोलेंगे therefore root 3 माइनस 1 बाइ 2 comma 1 प्लस root 3 बाइ 2 lies in first quadrant first quadrant क्यों? दोनों भी positive है ने negative नहीं है इसले first quadrant में therefore theta is equal to tan inverse of b upon a okay तो tan inverse of b upon a में कैसा है गा? b क्या है मेरा? 1 प्लस root 3 बाइ 2 divided by root 3 माइनस 1 बाइ 2 तो दोनों का 2, 2 cancel हो जाएगा तो क्या मिला मुझे? tan inverse of 1 प्लस root 3 upon root 3 माइनस 1 बराबर है? हाँ बराबर है तो इसको भी simplify theta मिल गया लिखो polar form of z is equal to formula क्या? r cos theta plus i sin theta r की तरा मिला? r मिला root 2 okay cos of theta क्या मिला? देखो यह हो गया root 3 प्लस 1 सिर्फ री अरेंज किया root 3 माइनस 1 plus i sin of root 3 plus 1 root 3 minus 1 क्या difficult है? नहीं जो अभी तक किया वही यहाँ पर implement करना बस थोड़ा सा lengthy है समझ मैं question number 7 let's see the question number 8 and 9 question number 8 नहीं बहुत simple and easy है तो actually solve करने का भी ज़रूरत है बस मैं आपको थोड़ा सा यह कर देता हूँ confused नहीं अच्छे क्या बोला है? prove करना हम लोग यह verify करना है z दिया है और यह सरफ verify करना है देखो इसका conjugate पे है मतलब 2-3 आए बराबर है इसका बार है बराबर है मतलब इसका भी conjugate वापस क्या आएगा? किज़ा सी देल है? देखो उससे अच्छा देखो इसे नहीं करते हैं हम लोग LHS पे जाती ही नहीं हम लोग को z क्या दिया हुआ है? कहा गया? 2-3 है इसका अगर हम लोगों ने एक बार z बार निकाला तो क्या हो जागा? 2-3 है z बार मतलब क्या? conjugate pair होता है और इसका वापस हम लोगों ने निकाला तो क्या बनेगा? 2-3 है विच इस इकोल टू z प्रूव हो गया? दो स्टेप में सही है यहाँ पे देखो z बार पता है? मैंने यहाँ पे निकाला तो वापस निकालने का ज़रूँ है z इंटू z बार तो LHS ले लिया मैंने z इंटू z बार z कितना है? तो 2-3 है z बार कितना है? 2-3 देखो a प्लस b a-b तो होता है a²-b² तो 4 यह प्लस 9 होगया कहां से आया? तो i² is equal to minus 1 है तो कितना मिला? 13 तो LHS आया है मुझे 13 ठीए, इसको side में रखो RHS क्या है? RHS mod of z² तो यह कहां से लेते हैं हम लोग? a²-b² a²-b² मतलब क्या होगा? 2²-3 b² तो 2² आयगा 4 प्लस इसका स्क्वेर है हम अपिस अच्छा confuse नहीं होना है confuse नहीं होना है तो पहले हम लोग mod of z निकाल mod of z कितना आयगा? root of a²-b² इसको 1 दे दो a² मतलब 2²-4 plus यह हो जाएगा 9 तो root of 13 आया ओके? यह mod of z इसको साइड में रोको RHS क्या बोला है? तो RHS बोला है mod of z का स्क्वेर तो mod of z का स्क्वेर कितना होता है? तो यह आएगा हम लोग को root 13 का स्क्वेर इससे लिको 13 का स्क्वेर कितना आएगा? 13 which is RHS from equation 1, 2 से क्या बोल सकते हम लोग? LHS is equal to RHS प्रूव हो गया तो हिंस प्रूव लिखना है यह वापस नीचे similarly यह real बहुत ही easy है actually आप solve कर सकते हो solve करने का ज़रूरत नहीं था मुझे पस ठीक है यह z मेरा 2 प्लस 3 आया है and z बार मेरा होता है 2 माइनस 3 आया है देखो यह plus minus यह plus यह minus cancel तो बचा मेरे पास 4 which is real बराबर है अच्छा यहाँ पर यहाँ पर भी वही होगा z माइनस z बार is equal to 2 प्लस 3 आया है यह minus sign है तो अंदर के sign तो यहाँ पर 2 माइनस 3 आया हो गया बराबर 2 प्लस 3 आया यह minus sign अंदर जाएगा तही होगा minus 2 minus minus plus 3 आया minus 2 plus 2 cancel बचा मेरे पास 3 आया plus 3 आया 6 आया प्रूव हो गया इतना simple है ना चलो 9 वाला देखते थोड़ा सा interesting है question number 9 है यह तो हमारा सीधा properties verify करने के लिए बोला है क्या z1 z2 दिया है और बोला है z1 प्लस z2 वोल का बार which is equal to z1 बार प्लस z2 बार ठीक है तो इसमें हम लोग को क्या करना है देखो तो सीधा सीधा हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे पहले z1 प्लस z2 निकालेंगे फिर उनका बार निकालेंगे बराबर है फिर z बार प्लस z2 बार का अड़ करेंगे बराबर है तो दोनों compare करेंगे देखो match कर रहे है की नहीं मतलब कैसे देखो first step क्या होगा z1 प्लस z2 निकाला कुछ आएगा function फिर z1 प्लस z2 बार निकाला बराबर है कुछ value आ गया उसके बाद z1 बार find out करो z2 बार find out करो and z1 प्लस z2 बार find out करो अगर ये value और ये value same होगा तो verify होगा same ही होगा verify होगया similarly इसमें solve करोगे आप similarly इसमें भी solve करोगे ठीक है मैं सिर्फ fourth वाला solve करूँगा आपके लिए जो थोड़ा सा आपको लग सकता है difficult but difficult नहीं है fourth वाले के लिए हम लोग पहले क्या करेंगे तो z1 upon z2 निकालेंगे पहले उसके बाद बाहर निकालेंगे तो z1 कितना है one plus i divided by two minus three i लेकिन मैंने बोला denominator में कभी भी complex number नहीं चाहिए इसको simplify करते है तो one plus i divided by two minus three i into three i चलो multiply करो simplify करना हम लोगो one into two two one into three i three i plus i into two two i plus one i into three i तो three i square divided by a plus b a minus b क्या हो जाएगा four minus nine i square चलो i square का value substitute करो तो यह क्यों हो जाएगा two plus three plus two five i यह हो जाएगा minus three divided by four plus nine होगा क्यों क्योंकि हम लोग को पता है i square का value होता है minus one बराबर तो z upon z two कितना मिला तो यह देखो minus one हो जाएगा minus three plus two minus one plus five i divided by 13 divided by 13 चलो इसको अलग-अलग कर देते हम लो तो z1 upon z two कितना मिला मुझे देखो minus one upon 13 plus five upon 13 i बराबर है लेकिन मुझे क्या इसका बार चाहिए इसका क्या चाहिए बार तो लोग क्या करेंगे z upon z two का बार यह हो जाएगा यह acid रहेगा और इसका sign change होगा minus five upon 13 i this is my equation बराबर अभी क्या करेंगे यह lhs के लिए हो गया lhs हो गया rhs के z1 बार निकलना पड़ेगा तो है क्या बोलूँगा z1 बार is equal to इसका complex conjugate z2 बार कैसे मिलेगा तो z2 बार मिलेगा two plus three अभी क्या करेंगे z1 बार z2 बार को डिवाइड करेंगे ऐसे फहले single single किया था तो यह जगा one minus i divided by two plus three लेकिन denominator में हम लोग complex number नहीं रहेते तो multiply करो one minus i divided by two plus three इसका complex conjugate होगा हमारा two minus three divided by two minus three तो multiply करो तो one into two two one into minus three minus three minus i minus two minus two i minus i minus three i plus three i square divided by यह क्या होजागा two two's are four minus nine i square राइट देखो यह two as it is यह होजागा minus five i क्या होगा minus five i divided अचा बाकिया है यहाँ पर minus five i यह होजागा minus three कहां से आए three बताएंगे हम लो reason यहाँ पर i square is equal to minus one राइट यह क्या होजागा four plus nine तो क्या मिलेगा मुचिशन बार खार अपकीशन से रणा होजागा यहाँ यह अगा 2-3 minus 1 minus five i divided by nine four plus nine thirteen चलो यह होजागा बार अपकीशन से रणा होजागा इंचा राणी मिलेगा minus one upon 13 minus five upon 13 i राइट है विच इक्वेशन 2 प्रॉम एक्वेशन 1 and 2 और और वी गेट Z अपॉन Z2 वोल बार विच इस इक्वेल टू Z बार अपॉन Z2 हो गया न प्रूब यह थोड़ा सा difficult था कि कोई steps हम लोग बूल सकते हैं आपको नहीं आएगा इसलिए मैंने solve किया 1, 2 and 3 आपको आएगा आप खुछ solve करोगे बहुत दिन तो यहाँ पर हमारा exercise 1.3 खतम हो जाएगा इसके बाद हम लोग को D movers theorem देखना है और 1.4 exercise solve कर दे तो यहाँ तक सब लोग complete कर लो चलिए